जय महाकाल दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं कि भले चंगे होंगे, मज़े में होंगे। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को धन प्राप्ति का एक अमोघ मंत्र बताने जा रहा हूं। इस मंत्र के बारे में ऐसा माना जाता है कि इसका वार कभी भी खाली नहीं जाता। ये अचूक मंत्र है। जो भी व्यक्ति इस मंत्र को करता है उसे अवश्य धन की प्राप्ति होती है। इस मंत्र के बारे में मैं आपको बता दूं कि यह मंत्र जो है वो धन प्राप्ति का सबसे प्राचीन मंत्र है। यानी एक तरीके से यूं कहें कि सबसे पहला मंत्र है ये धन प्राप्ति का। इस मंत्र को ऋग्वेद से लिया गया है, भगवान विष्णु का ये मंत्र है। दोस्तों, जो भी व्यक्ति धन की प्राप्ति करना चाहता है, धन का इच्छुक है, उसको हमेशा ही भगवान विष्णु के श्री कमलों में ध्यान लगाना चाहिए, क्योंकि वहीं पर माता लक्ष्मी का वास होता है। और इस मंत्र के बारे में मैं बता दूं कि जो भी व्यक्ति इस मंत्र का जाप करता है, माता लक्ष्मी इस मंत्र के आकर्षण में बंद करके उसके घर में वास करती हैं। तो यदि आप भी बुरी तरह से यदि किसी ऐसे संजोग में फंस गए हैं कि जहां से पैसों का कोई भी जुगाड़ नहीं हो पा रहा है, किसी के भी पास से आपको मदद नहीं मिल रही है, कहीं पर भी आप जा रहे हैं, कहीं से भी आपको कोई हेल्प नहीं मिल रही है, कोई सहायता नहीं मिल रही है, ऐसे समय में आप इस मंत्र का प्रयोग करें। इस मंत्र का आप प्रयोग करेंगे तो आपको तुरंत ही धन लाभ होगा, क्योंकि इस मंत्र की ये विशेषता है, इस ये खासियत है कि जो भी व्यक्ति इस मंत्र का प्रयोग करता है, माता लक्ष्मी अवश्य ही उस पर अपनी कृपा बरसाती हैं। तो यदि आप भी इसी तरह से भीषण गरीबी में गुजारा कर रहे हैं या ऐसी तकलीफ़ में आ गए हैं कि आपको कहीं से भी पैसों का बंदोबस्त नहीं हो पा रहा है और एकदम से आपको पैसों की आवश्यकता है, तो आपको इस मंत्र का जाप करना चाहिए। दोस्तों, इस मंत्र का मैं आपको भावार्थ बता देता हूँ, क्योंकि जब भी आप इस मंत्र को करेंगे तो इसका जो अर्थ है, इसका जो गूढ़ार्थ है, वो आपको मालूम होना चाहिए, तभी आपका इस मंत्र में मन लगेगा। क्योंकि जो भी कुछ इस संसार में आप देखते हैं और पाना चाहते हैं, उसके लिए आपका मन उसमें लगना अति आवश्यक है। यदि किसी भी चीज़ को आप चाहेंगे, सिर्फ ऊपर ऊपर से चाहेंगे, तो वो चीज़ आपको कभी नहीं मिलेगी। तो इसके लिए उसमें आपका मन का लगना अति आवश्यक है। और मन कब लगता है? जब आप उसको पूरी तरह से जान लेते हैं। तो इसका मैं भावार्थ आपको बता देता हूँ मंत्र का। हे लक्ष्मीपति, आप दानी हैं, आप साधारण दानी नहीं हैं, आप महादानी हैं। आप तो जनों से सुना है कि जो भी याचक संसार में धन की कामना करता है और संसार वासियों से निराश हो जाता है और यदि वो धन के लिए आपसे प्रार्थना करता है तो आप उसकी मदद करते हैं और उसकी झोली धन से भर देते हैं। तो हे श्री हरि विष्णु, मुझे भी आर्थिक कष्टों से मुक्त करें और मेरी झोली धन से भर दें। ये इस मंत्र का भावार्थ है। जब आप इस मंत्र को इस भाव के साथ में बोलेंगे कि आप संपूर्ण संसार से निराश हो चुके हैं और आप महादानी से प्रार्थना कर रहे हैं और वे ऐसे दानी हैं कि जो भी व्यक्ति उनसे प्रार्थना करता है तो कभी भी वो ऐसे व्यक्ति की प्रार्थना को झुठलाते नहीं हैं, हमेशा ऐसे व्यक्ति की प्रार्थना को सुनते हैं और उसे पूरी भी करते हैं। तो आपको संपूर्ण मन लगा करके भाव के साथ में इसको आपको बोलना है। जब भी आपको आवश्यकता पड़ जाए पैसों की, सात दफ़े आप इस मंत्र को बोलें। पूर्व दिशा की तरफ मुख करके घी का दीपक जला लें और सिर्फ सात दफ़े इस मंत्र को बोलें। इस मंत्र का प्रभाव इतना अधिक है कि जो भी व्यक्ति इस मंत्र का जाप करता है, माता लक्ष्मी जैसे मैंने पहले बताया, इस मंत्र के आकर्षण में आ जाती हैं और उसके घर में सदा सदा के लिए वास करती हैं। ऐसे तो व्यक्ति को चाहिए कि इस मंत्र का प्रतिदिन एक माला करें। प्रतिदिन सवेरे घी का दीपक जला करके एक माला करें प्रतिदिन। ऐसे व्यक्ति के जीवन में कभी भी पैसों की खोट नहीं होगी, कमी नहीं होगी। तो दोस्तों, मंत्र मैंने एंड में दे दिया है। संपूर्ण श्रद्धा के साथ आप इसका पाठ करें और चाहे कैसी भी स्थिति हो, इस मंत्र का पाठ करने से आपको अवश्य ही धन लाभ होगा। ठीक है, तो चलिए दोस्तों, अब इसी उपाय के साथ मुझे दीजिए विदा और आप लोग देखते रहिए DIVYA PRAKASH और अपने जीवन में लाभान्वित होते रहिए। धन्यवाद।